Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर फाइव ScienceSubject की है बेटा, एट्थ क्लास के बच्चों के लिए इंग्लिश मीडियम में, ओके। और 7 अक्टूबर की है बेटा, जिसमें हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म का चैप्टर चला हुआ है। आज हम पढ़ेंगे harmful effects of micro organism. अभी तक हमने उसके यूजफुल चीज़ें ही पढ़ी थी कि उसका हम प्रयोग कहाँ पर करते हैं, कैसे यूज आती है, क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं। आज इसके क्या-क्या नुकसान है इसके, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे। तो harmful effects of the micro organism क्या है बेटा? फर्स्ट तो स्पॉइलिंग ऑफ फूड। तो बेटा ये हमारे भोजन को क्या कर देता है, ख़राब कर देता है, मतलब कि बेकार बना देता है, हमारे खाने योग्य नहीं छोड़ता। जैसे कि ये ब्रेड देख रहे होंगे बेटा, इन पर क्या लग गई है, फंगस लग गई है, ठीक है। ऐसे ही बेटा यहाँ पर देखो, damage to the water bodies, algae, algal bloom, यानी कि बेटा एल्गल ब्लूम का मतलब क्या है कि जो काई होती है वो पानी में इतनी फैल गई है कि नीचे तक रोशनी भी नहीं जा पा रही है, कोई भी चीज़ अंदर तक नहीं जा पा रही, जिसकी वजह से जो उसमें रहने वाले थे जीव जंतु बेटा वो मर जाते हैं, ठीक है। उन तक अपना पूरी तरीके से भोजन खाना ये सब नहीं पहुंच पाता और ये सारी चीज़ें ये खा लेते हैं, ठीक है। उनके मतलब जो उनके खाने की चीज़ें होती हैं उनको ये इस्तेमाल कर लेते हैं, जिसकी वजह से इनके लिए कमी हो जाती है और ये मर जाते हैं। फिर बेटा दूसरा है cause disease, causes disease humans, causes disease in humans, ठीक है। और बेटा ये क्या करती है, बीमारियों का कारण बनती है ह्यूमंस के अंदर and other animals, malaria, TB, typhoid, ये सारी चीज़ें बेटा इनके द्वारा होती हैं, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म के यहाँ पर देख रहे होंगे ये वोमिटिंग हो रही है और ये देखो इधर ये बीमार हो रखी है, ठीक है। ऐसे ही बेटा यहाँ पर some fungus can causes destruction to the clothes, paper, leather on storage. और बेटा देखो आप यहाँ पर देख रहे होंगे जो लेदर के बैग होते हैं, लेदर के शू होते हैं, या फिर कोई हमारे लेदर के कोई भी जैकेट वगैरह होती हैं, ठीक है, वो सारी ख़राब हो जाती हैं। जब थोड़ी सी भी उनमें नमी आई तो वो क्या हो जाती है बेटा, उन पर फंगस लग जाती है, ठीक है, और वो क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है। जैसे आप देखते होंगे बारिश के दिनों में बेटा क्या होता है, तुम्हारे जूते अगर भीग जाएँ और तुम उनको अच्छे से नहीं प्रॉपर सुखाओ या कुछ करो तो वो ख़राब हो जाते हैं, ठीक है, लेदर के होंगे तो। फिर कोजेज डिजीज़ इन प्लांट्स, और बेटा पेड़ पौधों के अंदर भी ये बीमारी का कारण बनती है, जैसे कि सिट्रस कैंकर, ठीक है, नींबू के अंदर ये इस तरीके की बीमारी का करती है। और रस्ट इन वीट, और वीट के मतलब कि जो गेहूं की फसल होती है बेटा उसमें ये रस्ट लग जाती है, उसकी वजह से ये ख़राब हो जाती है। देखो इस तरीके से सब कुछ झड़ जाता है राख की तरह बनकर, और नींबू के में बेटा ये इस तरीके से खा जाते हैं पत्तियों को, ठीक है। तो ये कुछ इफ़ेक्ट्स थे बैड जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा हो रहे थे, ठीक है। So far we have learned about the beneficial effects of the microorganism along with their medicinal and commercial uses. तो अभी तक तो हमने बेटा अभी यही जाना था कि कितने बेनिफिट्स होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के, और मेडिसिनल भी और कमर्शियल भी, ठीक है। लेकिन आज हम क्या जान रहे हैं, Beside, besides this some of the micro organism are very harmful for us या to us in various way. तो कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हैं बेटा जो हमारे लिए क्या हैं, हानिकारक हैं अलग-अलग तरीक़ों से, जैसा कि आपको पिक्चर्स में दिख-, दिखाया भी गया है बेटा ऊपर, ठीक है। They causes various communicable disease in plants, animals and human beings. तो ये कई तरीके के बेटा जो संक्रमित बीमारियां हैं या संक्रामक रोग हैं उनको फैलाने का भी कार्य करते हैं ये। Some micro organism have other harmful effects such as spoilage of food, algal bloom, damage to the clothes and leather items etcetera. तो हमने अभी पूरा पढ़ा बेटा कि कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, हमारी जो, जो कि वस्तुएँ हम इस्तेमाल करते हैं उनको ख़राब कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही उनको थोड़ा सा भी टेम्परेचर इस तरीके का मिल जाए जिसमें वो ग्रो कर सकते हैं, ओके। उसके बाद बेटा the disease causing micro organism are called pathogens, ठीक है। तो बेटा जो डिजीज़ कोजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको नाम दिया गया है पैथोजेंस का, ठीक है। These pathogens are transmitted from one infected person to the healthy person by various means. तो ये जो पैथोजेंस होते हैं बेटा ये ट्रांसमिट होते हैं एक इन्फेक्टेड पर्सन से दूसरे हेल्दी पर्सन के अंदर, ठीक है, बाय the various means, मतलब अलग-अलग तरीक़ों से, जैसे कि कंटेमिनेटेड ब्लड, यानी कि बेटा कोई बीमार व्यक्ति है उसको खून की आवश्यकता है, ब्लड की ज़रूरत है, तो किसी और के, किसी और से ब्लड लेके अगर उसके शरीर में चढ़ा दे, लेकिन वो जो व्यक्ति था बेटा वो इन्फेक्टेड था, ठीक है, या वो बीमार था, अगर उसका चढ़ा देंगे तो क्या होएगा, ये बीमार हो जाएँगे। या फिर क्या करते हैं मच्छर मक्खियाँ क्या करते हैं बेटा, किसी बीमार व्यक्ति के शरीर में क्या करते हैं, वो उसको बाइट करते हैं, काटते हैं और फिर दूसरे हेल्दी पर्सन के शरीर पर बैठ जाते हैं, उसको काटते हैं। तो इससे क्या हो जाता है, उनका ब्लड उसमें इंजेक्ट हो जाता है, जिसकी वजह से वो बीमार हो सकते हैं। या फिर वाटर के थ्रू बेटा कि पानी में कुछ ना कुछ ऐसे जैसे कि मलेरिया के मच्छर हो गए, ये सब अंडे दे देते हैं बेटा, और अगर हम इस पानी का इस्तेमाल करेंगे अपने लिए खाने पीने बनाने की वस्तुओं में तो क्या होगा, बीमार हो जाएँगे हम। एयर का बेटा जैसे कोई इन्फेक्टेड पर्सन है वो अगर क्या करता है बेटा, छींक देता है या कुछ भी है, एयर के अंदर उसके डस्ट पार्टिकल के साथ साथ उसके वो, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी आ जाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से वो अगर कोई वहाँ पर सांस ले रहा होगा दूसरा व्यक्ति तो उसके शरीर में भी चले जाएँगे। सोइल के अंदर बेटा जैसे कोई बीमार व्यक्ति है, अगर वो जैसे वो मीटिंग देखी बेटा अभी ज़मीन पर पड़ी थी, ठीक है, तो वहाँ से क्या होंगे, उसके अंदर कुछ ना कुछ माइक्रोब्स होंगे, सूक्ष्म जीव होंगे, वो क्या करेंगे, किसी के अंदर भी जा सकते हैं वो, ठीक है। फिर physical contact and through vectors, तो बेटा कुछ ऐसे वेक्टर्स होते हैं जो क्या करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर इन बीमारियों को ले जाने का कार्य करते हैं, जैसे कि मक्खियाँ हो गई, ठीक है, मच्छर हो गए, एक बीमार व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के शरीर तक ले जाते हैं। तो इस तरीके से ये बीमारी फैलाने का कार्य भी करते हैं कुछ, तो उनको तो वेक्टर्स बोलते हैं, और जो बीमारी फैलाते हैं बेटा उनको पैथोजेंस बोलते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं बेटा। अब बेटा देखो इसके जो क्वेश्चंस हैं, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, फर्स्ट क्वेश्चन है write any three harmful effects of micro organism. तो जो बेटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं उनके नाम मतलब वो लिखो। तो बेटा आप इनमें से कोई भी लिख सकते हो, ये आपको यहाँ पर चार पांच दिए गए हैं, आप इनमें से कोई भी तीन चार लिख दो, ठीक है। ये हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं। फिर बेटा why it is advise, why is it advise to keep the food covered. तो ऐसा एडवाइस क्यों किया जाता है कि हमें अपने भोजन को ढककर रखना चाहिए? तो बेटा ऐसा इसलिए किया जाता है, it is advise that we should keep the food covered so that disease causing micro organism can not be enter in our food. Our आएगा, आर लगा लेना, ठीक है, टी की बजाय, our food and make them unusable and harmful for us, because if we eat that food we can become victim of many disease. अगर हम इस खाने को खा लेंगे बेटा तो क्या होएगा, हम कई बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। इसलिए हमें बोला जाता है कि भोजन को ढककर रखना चाहिए ताकि उसके अंदर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंटर ना कर सके जो बीमारियां फैलाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा कि what are the pathogens and how they are, how are they transmitted. तो बेटा पैथोजेंस क्या होते हैं, हमने अभी पढ़ा, the disease causing micro organism are called pathogens. These pathogens are transmitted from one infected person to the healthy person by various means like ये, ये सारा आप लिख दोगे, ओके। फिर बोला गया बेटा name two disease cause, name two disease caused by organism. तो कोई ऐसी दो तीन बीमारियों का नाम बताओ जो कि क्या है इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा होती हैं बेटा। तो डेंगू हो गया, ठीक है, डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, चिकनगुनिया हो गया, या बेटा ऊपर भी हमने अभी पढ़े थे टीबी हो गया, ठीक है, टीबी हो गई, टाइफाइड हो गई, या फिर ये प्लांट्स के अंदर रस्ट हो गई, रस्ट ऑफ वीट या सिट्रस कैंसर, इस तरीके के कैंकर, इस तरीके की ये बीमारी है, आप इनका नाम लिख सकते हो, ओके। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, कोई डाउट नहीं होगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही। अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.